दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप PhonePe एप्लीकेशन में अपने एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे। आपका बैंक अकाउंट ऑलरेडी ऐड है, लेकिन आप उससे ज़्यादा बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं, एक नया बैंक अकाउंट अपने PhonePe से लिंक करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना PhonePe एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको ऊपर ऊपर आपको आपका लोगो दिखाई देगा, तो आपको लोगो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो लोगो वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आपके बैंक्स दिखाई देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके बैंक, आपके PhonePe account में जितने भी बैंक अकाउंट ऐड है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर आपको ऐसे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऐड बैंक का ऑप्शन मिलेगा, आपको ऐड बैंक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना बैंक चूज़ कर लेना है। तो आप अपना बैंक चूज़ करने से पहले एक बात का ध्यान रखिएगा, जो भी बैंक आप चूज़ करना चाहते हैं उसी बैंक के साथ आपका PhonePe वाला नंबर भी लिंक होना चाहिए। यानी कि जिस मोबाइल नंबर से आपका PhonePe account है उसी मोबाइल नंबर से आपका बैंक अकाउंट भी लिंक होना चाहिए और वो एक ही फ़ोन में होना चाहिए। यानी कि आप जिस नंबर से अपने बैंक अकाउंट को लिंक करना चाहते हैं PhonePe से, तो वो सिम कार्ड आपके ही फ़ोन में रहना चाहिए। तो यहाँ पर हम एक्सिस बैंक का अकाउंट जो है अभी ऐड करने वाले हैं। हमारा जो पहले का अकाउंट है वो तीन अकाउंट है, वो तीनों के तीनों एसबीआई में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सिस बैंक का ऑप्शन है यहाँ पर। अब यहाँ पर हम एक्सिस बैंक का अकाउंट जो है यहाँ पर ऐड करने वाले हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हम एक्सिस बैंक पर क्लिक करेंगे। एक्सिस बैंक पर क्लिक करने के बाद एक और बात है दोस्तों कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो है बैलेंस रहना चाहिए, रिचार्ज रहना चाहिए, उसके बाद ही आपके फ़ोन में ये वेरीफाई हो पाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो सारा डिटेल्स है वो आ चुका है, हमारा हमारा नेम और यहाँ पर हमारे बैंक का आईएफएससी कोड वगैरह सब कुछ यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर हमें सिर्फ डन पर क्लिक कर देना है। तो जब आप पहली बार यहाँ पर दूसरा कोई बैंक अकाउंट ऐड करेंगे तो यहाँ पर आपको सेट पिन का ऑप्शन मिलेगा। देखिए यहाँ पर रीसेट पिन है, तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी जो है इस बैंक अकाउंट को ऐड कर रखा था, इसलिए यहाँ पर ये रीसेट पिन का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप यहाँ पर पहली बार ऐड करेंगे तो यहाँ पर आपको सेट पिन का ऑप्शन मिलेगा, तो आप अपना एक यूपीआई पिन सेट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको डन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर डन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका जो बैंक अकाउंट है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हम वापस से आ चुके हैं यहाँ पर बैंक वाले ऑप्शन पे, यानी कि हमारे लोगों पर हमने यहाँ पर वापस से लोगों पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें बैंक्स दिखाई देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक दो तीन एसबीआई के हैं और चौथा वाला हमारा ये देखिए एक्स एक्सिस बैंक का, यहाँ पर जो हमने अभी ऐड किया था वो यहाँ पर आ चुका है। अब आप चाहते हैं कि आप इनमें से किसी एक बैंक को प्राइमरी अकाउंट यानी कि जो मेन अकाउंट होता है जिसमें लेन देन हो, होता है कि मान लीजिए आपको कोई पैसे भेज रहा है तो आपके उसी प्राइमरी अकाउंट में आए, तो हम यहाँ पर अभी हमारा एसबीआई वाला ये वाला अकाउंट जो है ये प्राइमरी में सेट है, यानी कि जो भी कोई पैसे भेजेगा तो इस अकाउंट में आएंगे। तो अगर आपको इसे चेंज करना है प्राइमरी अकाउंट को तो आपको इस बैंक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे यहाँ पर आप बैंक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी बैंक की डिटेल्स आ जाएगी। यहाँ पर आपको रीसेट पिन, यहाँ पर आप देख सकते हैं रीसेट करने का ऑप्शन मिलेगा, पिन को रीसेट करने का। आप चाहें तो पिन चेंज भी कर सकते हैं और चाहें तो यहाँ पर चेक बैलेंस कर सकते हैं, यानी कि अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है देखिए एक्टिव का, तो आपको सिंपली से एक्टिव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दूसरी बार यहाँ पर आपको नीचे एक एक्टिव का ऑप्शन दिख रहा है दूसरा, तो आपको यहाँ पर फिर से क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा है आप, आपको, देखिए सेट एज प्राइमरी, तो आपको इस पर टिक कर देना है और यहाँ पर आपको कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा और कैंसिल का ऑप्शन मिलेगा, आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है। तो जैसे यहाँ पर आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका जो ये बैंक अकाउंट है वो प्राइमरी में सेट हो चुका है। देखिए हम वापस आए तो यहाँ पर देखिए पहले एसबीआई का बैंक अकाउंट प्राइमरी था, लेकिन अब यहाँ पर हमारा एक्सिस बैंक का अकाउंट जो है प्राइमरी हो चुका है। अब कोई भी हमें पैसे भेजेगा तो एसबीआई में ना जाकर इस बैंक अकाउंट में ऐड हो जाएगा पैसे। सो I hope video आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपके मन में अभी भी कोई भी कन्फ्यूजन बाकी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।